हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं जीशान, आपका मैथ्स मेंटोर, और class 10th के साथ आज पढ़ने वाले हैं भाई polynomials, जो आपका सेकंड चैप्टर है मैथमेटिक्स में, उसका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पार्ट नंबर थ्री। पार्ट वन और पार्ट टू देख के आ जाओ अगर नहीं देखा हो बेटा, नहीं तो बहुत नुकसान उठाओगे, because many of the questions जो मैंने वहां प्रैक्टिस कराए हैं उनसे आपका बहुत अच्छा बेस बन जाएगा इस चैप्टर पॉलिनोमियल का। ठीक है, तो बहुत अलग-अलग सोर्सेस से क्वेश्चंस लिए हैं, तो टेंशन नहीं लेना कि सर आर डी आर एस, नहीं भाई, आपका सिलेबस जितना है उतना कवर अप बहुत अच्छे से कर लिया गया है, चाहे आर डी हो, चाहे आर एस हो, चाहे ncert हो या कोई और बुक हो। तो आपको टेंशन फ्री रहना है, हम लोगों पर भरोसा करना है, और जो क्वेश्चंस यहां कराए जा रहे हैं बिल्कुल प्रॉपरली रिलीजियसली आपको वो अटेम्प्ट करने हैं सारे क्वेश्चंस। पेन कॉपी नोटबुक निकाल के बैठो, because we are going to start polynomials का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पार्ट थ्री। इसके बाद पार्ट फोर भी आएगा। ठीक है, तो चलिए सर शुरू करते हैं पार्ट थ्री का क्वेश्चन नंबर वन। टाइम अपन को वेस्ट नहीं करना है भाई। ये क्वेश्चन जो है ना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। बच्चों को पॉलिनोमियल दे दी जाएगी, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, उनसे कहा जाएगा कि भैया इसके जीरोस निकालो और जीरोस निकाल के रिलेशनशिप एस्टैब्लिश करो, वेरीफाई करो रिलेशनशिप किसका, जीरोस का और कोएफिशिएंट्स का। रिलेशनशिप मैं तुम्हें सबसे पहले बता दे रहा हूं, दो रिलेशंस होते हैं, आप लोग ने पढ़ रखे हैं ना, दो रिलेशन होते हैं। एक होता है सर सम ऑफ जीरोस, क्या होता है sir? Sum of zeros. Sir zeros किसको कहते हैं बेटा? एक्स की ही स्पेशल वैल्यूज होती हैं जीरोस। पढ़ लेना चैप्टर, मेरे पूरे वीडियोस प्लेलिस्ट फॉर्म में अवेलेबल है, पढ़ लोगे ना तो भाई टेंशन फ्री हो जाओगे तुम, सच बोल रहा हूं मैं। तो सर जीरोस एक्स के ही स्पेशल वैल्यूज होंगे, वेरिएबल के ही स्पेशल वैल्यूज होंगे, जो इसमें रखने पर, पॉलिनोमियल में रखने पर, सॉल्व करने पर पूरा पॉलिनोमियल जीरो बना देगा। ठीक है, ऐसे स्पेशल वैल्यूज को हम जीरोस बोलते हैं। तो सम ऑफ द जीरोस जो होता है वो होता है sir alpha plus beta. Alpha और बीटा हम जीरोस मानते हैं बेटा, और ये किसके इक्वल आता है बेटा? ये आता है sir minus B upon A के equal, minus B upon A. ये कोएफिशिएंट्स है, माइनस बी और ए ये कोएफिशिएंट्स हैं, अल्फा एंड बीटा जीरोस है, इसीलिए इसको बोला जाता है relation between zeros and coefficients. ठीक है भाई, दूसरा रिलेशन होता है बेटा प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। क्या होता है सर? प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। ठीक है, let me just write it down, product of zeros.
ठीक है भाई। तो सर ये कैसा दिखता है? ये भी स्मार्ट दिखता है भाई, ये भी बढ़िया स्मार्ट दिखता है। देखो ये ऐसा दिखता है sir, alpha into beta into है बेटा, जब कुछ भी ना लगाओ तब भी मल्टीप्लाई, जब डॉट लगाओ तब भी मल्टीप्लाई। ये होता है बेटा सी अपॉन ए के इक्वल। बात क्लियर है, बात समझ में आ गई? यस सर, बिल्कुल समझ में आ गई। तो ठीक है सर, इसको थोड़ा सा अपन डिजाइन बना दें, थोड़ा सा सुंदर लिख दें, क्योंकि यार जहां पर साफ सफाई नहीं वहां पर पढ़ने की इच्छा भी नहीं होती, वहां रहने की ही इच्छा नहीं होती। साफ सफाई बहुत जरूरी है ना। गंदी चीज अगर आपको मिलेगी तो आपका खुद ही मन कहेगा कि यार क्या ही पढ़े, क्या ही देखें। तो सर यहां पर हमको पॉलिनोमियल दिया गया है, फाइंड द जीरोस। सबसे पहले हमें इसके जीरोस निकालना है और हम सबसे पहले एक लाइन लिखेंगे, एक वाक्य लिखेंगे कि let the zeros be alpha and beta. कि सबसे पहले हमने मान लिया कि इसके जीरोस हैं alpha and beta. Let the zeros be alpha and beta, alpha and beta. ठीक है सर, ठीक है। अब बात करते हैं जीरोस फाइंड करने के प्रोसेस की। तो भैया सबसे पहले जो पॉलिनोमियल है उसको आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखिए, जो कि यहां स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं दी गई है। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है सर? सिक्स एक्स स्क्वायर तो चलो सही है, पहले लिखा है। उसके बाद बेटा ये आना चाहिए था, ये कांस्टेंट है, ये यहां जाना चाहिए और ये यहां आना चाहिए। तो माइनस का सेवन एक्स अपन पहले लिखेंगे बच्चों और माइनस का थ्री बाद में। तो ये हो गया standard form of quadratic polynomial. अब जीरोस कैसे निकालेंगे भाई, हाउ टू फाइंड जीरोस। तो चलो अपन फाइंड जीरोस का भी मेथड या प्रोसेस देख लें, फाइंड जीरोस। ठीक है, तो चलिए सर जीरोस ढूंढने का भी अपन प्रक्रिया या मेथड देख लेते हैं। तो सर जीरोस जो अल्फा और बीटा है इन्हीं की वैल्यूज अपन को ढूंढनी है। कुछ नहीं है सर, एक छोटा सा प्रोसेस है। <clears throat> जो आपका पॉलिनोमियल है उसको फैक्टराइज करना है बस, और इक्वल टू जीरो रख देना है बस। इक्वल टू जीरो रखो और फैक्टराइज कर दो, दैट्स इट। चलो फैक्टराइज करें सर, ठीक है। चलो तो फैक्टराइज करने का तरीका वही यार, middle term split method, factorization method, वही मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड से इसको तोड़ देना है। तो सर सिक्स थ्री जा एटीन, अब जो एटीन आया उसको ऐसे लिखो कि यार अपन को दो नंबर्स मिल जाए, जैसे नाइन टू जा एटीन, एक नंबर मिल गया नाइन, एक नंबर मिल गया टू। अब नाइन और टू से हमें माइनस सेवन बनाना है, बीच वाला नंबर बनाना है, बड़ी आसानी से बन जाएगा। माइनस सेवन को अपन लिख सकते हैं बच्चों minus nine x plus two x, ठीक है। माइनस सेवन एक्स को ऐसे लिख सकते हैं, six x square as it is, minus three as it is, ठीक है। तो ये होता है मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड। बच्चा इन दोनों से कॉमन कॉमन खेलेंगे, इन दोनों से कॉमन कॉमन खेलेंगे। तो सर सिक्स और नाइन इन दोनों से थ्री कॉमन आ रहा है, थ्री कॉमन ले लेते हैं। एक्स स्क्वायर और एक्स इन दोनों से भी एक्स कॉमन आ रहा है, एक्स कॉमन ले लेते हैं। ब्रैकेट में बचेगा बेटा टू एक्स, यहां बचेगा टू एक्स।
माइनस यहां बचेगा थ्री, माइनस का थ्री बचेगा, ठीक है सर, माइनस का थ्री बचेगा, ठीक है सर। अब बताओ सर और क्या है, तो इतना कर लिया। अब बेटा गौर से सुनना, होता क्या है कि अब आपको इन दोनों से भी कॉमन लेना और इन दोनों से ध्यान से देखो कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा। टू एक्स माइनस थ्री वैसे का वैसा ही ब्रैकेट में आएगा बेटा, टू एक्स माइनस थ्री, और वही हमें चाहिए भी है। कैसे बेटा, अगर यहाँ ब्रैकेट में टू एक्स माइनस थ्री आ रहा तो यहाँ भी टू एक्स माइनस थ्री आना चाहिए। अब टू एक्स माइनस थ्री पूरा पूरा आ गया तो कुछ तो कॉमन लेना पड़ेगा, तो हमने प्लस का वन कॉमन ले लिया कि यहाँ से भी प्लस का वन कॉमन, यहां से भी प्लस का वन कॉमन लेना तो पड़ेगा बेटा, अगर कुछ भी कॉमन ना आए तब भी आपको प्लस वन कॉमन लेना पड़ेगा। सर अब अपने पास ये एक चीज आ गई और ये दूसरी चीज आ गई, इन दोनों में से पूरा पूरा ब्रैकेट कॉमन आ रहा टू एक्स माइनस थ्री। तो जैसे ही हमने two x minus three common लिया बच्चों, यहां से क्या बचा थ्री एक्स, यहां से क्या बचा प्लस वन, तो थ्री एक्स प्लस वन ये बचने वाली चीज को भी हमने ब्रैकेट में लिखा इक्वल टू जीरो। फैक्टराइजेशन हो गया सर, फैक्टराइजेशन हो गया सर, ठीक है। <clears throat> चलो अब जैसे ही फैक्टराइजेशन हो गया तो पहला ब्रैकेट हमने लिखा टू एक्स माइनस थ्री, ये पहला ब्रैकेट है बच्चों टू एक्स माइनस थ्री, और दूसरा ब्रैकेट है three x plus one, three x plus one, ठीक है सर। जैसे ही हमने दोनों ब्रैकेट्स देखे, हमने इन दोनों ब्रैकेट के इक्वल टू जीरो लिख दिया, दैट्स इट. जीरो लिखो, जीरो लिखो, बस सॉल्व कर दो बेटा। थ्री इधर जाएगा प्लस थ्री हो जाएगा, two x is equal to plus three, two उधर जाएगा डिवाइड करेगा तो x की वैल्यू आ गई थ्री अपॉन टू। और बेटा मैं तुम्हें एक चीज बता दूं, मैंने शुरू में भी बताया था, जो जीरोस होते हैं ना वो x की ही स्पेशल वैल्यूज होती हैं। तो x की पहली स्पेशल वैल्यू आई थ्री अपॉन टू, बेटा ये हो गया अल्फा, ये हो गया पहला जीरो, तो थ्री अपॉन टू पहला जीरो हो गया, दैट इज अल्फा, ठीक है सर। चलो यहां बेटा वन को वहां भेजेंगे, माइनस वन हो जाएगा, three x is equal to minus one, three multiply में उधर जाके डिवाइड होगा, x की वैल्यू आ गई माइनस वन अपॉन थ्री, ठीक है सर। ब्रैकेट में पैक कर दो सर। ये क्या आया, ये आया बेटा दूसरा जीरो जिसको हम बीटा पुकारते हैं, beta is equal to minus one upon three, और सर ये आ गया बीटा। सर पहला चरण कंप्लीट हो गया, इन्होंने कहा था फाइंड द जीरोस, हमने जीरोस निकाल लिए, उधर लिख लेते हैं बेटा जीरोस। सर अल्फा आ गया हमारे पास थ्री अपॉन टू और beta we have, beta we have minus one upon three. बेटा इतना काम हो गया, पहला चरण कंप्लीट हो गया, पहली स्टेज हमने पार कर ली और इसको हटा देते हैं अब, ठीक है। चलो <coughs> अब बात करते हैं verify the relation between the zeros and coefficients. बात नंबर एक, बेटा पहले कोएफिशिएंट्स तो निकाल लो। इस पॉलिनोमियल को अपन पहले कायदे से लिखेंगे, सिक्स एक्स स्क्वायर के बाद माइनस का सेवन एक्स आना चाहिए, तो माइनस का सेवन एक्स लिख दिया।
और फिर माइनस का थ्री आना चाहिए, माइनस का थ्री लिख दिया। अब बच्चों इसके नीचे standard form of quadratic polynomial लिखी जाएगी, जो है a x square plus b x plus c, ये है सर। तो बेटा ए इक्वल टू सिक्स आ गया है ना, a is equal to six आ गया, तो लिख देते हैं sir a is equal to six. B क्या आ गया दोस्त, बी आ गया minus seven, b is equal to minus seven. C क्या आ गया दोस्त, सी आ गया minus three, c is equal to minus three, ठीक है। अब ये जो वैल्यूज हैं इन्हीं को कोएफिशिएंट्स कहते हैं, ध्यान रखना बेटा, इन्हीं को क्या कहते हैं, coefficients, we call them as coefficients, right. ज्यादा ही बड़े हो गए ये, हाँ, इधर आ जाएंगे क्या, रहने दो यार, यहीं लिख देते हैं, ठीक है सर। ये आ गए कोएफिशिएंट्स, ठीक है। चलो वेरिफिकेशन करते हैं, ठीक है। Let us go and move on to verification. तो सर सबसे पहले हम वेरिफिकेशन करेंगे सम का, ठीक है। वेरीफाइंग, वेरीफाइंग लिख देना, मैंने छोटी स्पेलिंग लिख दी। चलो नंबर वन सर, हमें alpha plus beta is equal to minus b upon a verify करना है, is equal to minus b upon a. बेटा चाहे एल एच एस और आर एच एस अलग अलग कर लो या फिर दोनों को साथ में कर लो, इट डिपेंड्स अपॉन यू, आपकी इच्छा है, ठीक है। वैसे तो अलग अलग करो तो ज्यादा अच्छा लगेगा। अल्फा जो पहला जीरो है वो है थ्री अपॉन टू, तो सर यहां लिखेंगे three upon two plus beta है minus one upon three, minus one upon three, ठीक है सर, ठीक है, ओके। सॉल्व करेंगे, एलसीएम आएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये होगा नाइन माइनस थ्री टू ज़ा टू, तो ये माइनस ये सेवन अपॉन सिक्स आ गया। कितना आया बेटा, सेवन अपॉन सिक्स, है ना। इसको हटा देते हैं और लिखते हैं ये सेवन अपॉन सिक्स आ गया, सेवन अपॉन सिक्स। तो सर एल एच एस आ गया सेवन अपॉन सिक्स। चलो आर एच एस देखते हैं, minus b upon a, minus b, b है सर सेवन, देखो माइनस और माइनस सेवन तो प्लस सेवन हो जाएगा, plus seven minus minus seven upon a, a क्या है बेटा, ए सिक्स है, तो सर ये भी आया प्लस का सेवन अपॉन सिक्स, ये भी प्लस का सेवन अपॉन सिक्स, दोनों इक्वल आ गए। लिख देना लास्ट में हेंस वेरीफाइड, क्या, हेंस वेरीफाइड। अब हम वेरिफिकेशन करते हैं सर प्रोडक्ट का, ठीक है। ये, ये हो गया सम का, अब अपन करेंगे प्रोडक्ट का। अल्फा इंटू बीटा होता है सी अपॉन ए, इक्वल में होता है सी अपॉन ए। चलिए सर सॉल्व करते हैं, ठीक है। अल्फा क्या है सर, अल्फा है थ्री अपॉन टू, बीटा है minus one upon three, minus one upon three, three से थ्री कट गया, माइनस वन अपॉन टू आया सर, माइनस वन अपॉन टू, ठीक है sir. C upon a, C है सर माइनस थ्री, ए है सर सिक्स, थ्री से दोनों काट दो, थ्री वन ज़ा थ्री, माइनस का वन अपॉन थ्री टू ज़ा सिक्स, माइनस का वन अपॉन टू, देखो इक्वल आ रहा, वेरीफाई हो गया। लिख देना हैंस वेरीफाइड, नीचे लिख देना हैंस वेरीफाइड। अब जाके हमारा क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हुआ है बेटा, ठीक है। चलो मूविंग ऑन, आगे चलते हैं सर जल्दी से। I am raising this. ये रहा second question, find the zeros of, ठीक है sir, the following quadratic polynomial and verify the relationship. कर लेंगे, चलो जीरो निकालते हैं, वही है बेटा पिछले क्वेश्चन जैसे ही है, ठीक है। तो सर ये पॉलिनोमियल है और इसके जीरो निकालने से पहले आपको लिखना पड़ेगा let the zeros of this polynomial be alpha and beta, ठीक है। Let the zeros of this polynomial be alpha and beta, ये लिखना जरूरी है बेटा, ध्यान रखना, नहीं तो आप जीरोस की जगह अल्फा बीटा यूज नहीं कर पाओगे, ठीक है। वेरिफिकेशन अपन कर लेंगे, पहले जीरोस निकाल लेते हैं। देखो बेटा सबसे पहली बात मैं तुम्हें बता दूं क्लियरली कि ये जो पॉलिनोमियल है ये u के टर्म्स में है, four u square plus eight u, और ये क्वाड्रेटिक तो है लेकिन प्रॉपर नहीं है। देखो प्लस का c नहीं है, प्लस का कुछ होना चाहिए था, प्लस या माइनस का कुछ तो होना चाहिए था, पर यहां नहीं है। तो इसका मतलब ये मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड से फैक्टराइज नहीं हो पाएगी, इसको कॉमन लेके करना पड़ेगा। <coughs> चलिए सर यहां अपन फाइंड करते हैं जीरोस और यहां लिखते हैं find zeros, find alpha and beta, ठीक है, फाइंड जीरोस, ठीक है। सबसे पहला काम है फाइंड जीरोस करने का। तो बेटा इक्वल टू जीरो रख दो, पॉलिनोमियल को इक्वल टू जीरो रख दो और सॉल्व कर दो। तो इन दोनों से आपको अब कॉमन लेना पड़ेगा, मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं होगा बेटा। फोर और फोर कॉमन, you और you common, तो फोर you common आ गया, ब्रैकेट में बचा सर एक you plus यहां से बचेगा two is equal to zero. अब बेटा गौर से देखना, यहां दो चीजें आ गई, एक आ गया फोर you, एक आ गया you plus two. तो पहले आप फोर you लिखेंगे, फिर आप लिखेंगे you plus two, दोनों को इक्वल टू जीरो करके सॉल्व कर देंगे। तो सर फोर वहां जाएगा, डिवाइड करेगा, u is equal to zero upon four, u आ गया सर जीरो। पहला वैल्यू जो u का आया वो आया जीरो, ठीक है। प्लस टू को उधर भेज दो, माइनस टू हो जाएगा, तो u is equal to minus two. ये बेटा दूसरा वैल्यू आ गया u का माइनस टू। तो बच्चों u के ही तो वैल्यूज को हम अल्फा और बीटा बोलेंगे। तो ये हो गया सर अल्फा, अल्फा की जगह हमने लिखा जीरो, ये हो गया सर दूसरा beta that is minus two. Alpha और बीटा यानी कि जीरोस आ गए।
ठीक है sir, let us write the values of zeros over here. यहां लिखते हैं सर वैल्यूज ऑफ जीरोस, कि जो जीरोस हैं इस पॉलिनोमियल के वो क्या हैं। तो सर जीरोस जो हैं वो अल्फा एंड बीटा हैं, और अल्फा पहला जो जीरो आया वो जीरो, बीटा जो आया सर वो आया कितना आया भाई, माइनस का टू। ठीक है, कोएफिशिएंट्स भी लिखना पड़ेंगे बेटा। ठीक है सर, लिख लेंगे, कोई समस्या नहीं। बेटा गौर से देखो, हमारे पास पॉलिनोमियल है four u square plus eight u और जी और सी नहीं है हमारे पास, है ना। तो एक काम करते हैं, प्लस का जीरो लिख देते हैं हम अपनी पर मर्जी से, ठीक है, ताकि क्वाड्रेटिक जैसा दिखे तो थोड़ा सुंदर तो दिखे। ठीक है सर, इसके नीचे लिखेंगे standard u, standard form, a x square नहीं आएगा बेटा, a x square plus b x plus c, x की जगह यू आएगा, a u square plus b u plus c. ठीक है, तो सर बात सुनना गौर से, ए की वैल्यू फोर आ गई, a is equal to four, b की वैल्यू एट आ गई, b is equal to eight, c था ही नहीं तो c की value is equal to zero. ठीक है सर, तो ए बी सी ये भी हमने निकाल ली है सर, यहां लिख लेते हैं। जो कोएफिशिएंट्स आए वो आए a is equal to four, b is equal to eight, c is equal to zero. ठीक है सर, चलो वेरिफिकेशन कर लेते हैं। Let us go with the verification of relationship. तो सर रिलेशनशिप की वेरिफिकेशन के लिए सबसे पहले हमें रिलेशनशिप पता होना चाहिए, है ना। Verification of relation between coefficients and zeros, verification. ठीक है सर, सबसे पहला वेरिफिकेशन हमें करना है सम ऑफ जीरोस का। काहे का बेटा? सम ऑफ जीरोस का। और सम ऑफ जीरोस क्या होते हैं बेटा? सम ऑफ जीरोस होते हैं सर, सम ऑफ जीरोस होते हैं अल्फा प्लस बीटा। ये जीरोस का सम हो गया, किसके बराबर आना चाहिए sir? Minus b upon a के इक्वल आता है और आना ही चाहिए। ठीक है सर, चलो सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, तो सर अल्फा की जगह हमने लिखा जीरो, क्योंकि अल्फा तो जीरो आया था सर। बीटा की जगह लिखा हमने माइनस टू, और इसको जब हमने सॉल्व किया एल एच एस को तो ये माइनस टू आया। ठीक है sir, L H S minus two आ गया, alpha plus beta minus two आ गया। अब आर एच एस सॉल्व करते हैं तो माइनस बी क्या है सर? बी है एट, तो एट लिखते हैं, और टू ए है, ए है फोर, फोर लिखते हैं, फोर से ये कटा माइनस का टू आया सर, माइनस टू। और बच्चों देखो माइनस टू और माइनस टू सेम आ गए, इक्वल आ गए, नीचे लिख देना हैंस वेरीफाइड। क्या लिखेंगे बच्चों? हैंस वेरीफाइड। ठीक है, ऐसे ही बच्चों सम ऑफ जीरोस कर लिया, अब अपन प्रोडक्ट ऑफ जीरोस कर लेंगे, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। ठीक है, चलो चलिए सर यहाँ अपन प्रोडक्ट ऑफ जीरोस कर लेते हैं। तो भैया सेकंड जो वेरीफाई करना है वो करना है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस।
प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। ठीक है सर, तो जीरोस का प्रोडक्ट क्या होता सर? जीरोस तो अल्फा और बीटा होते, तो अल्फा इंटू बीटा होता होगा, बिल्कुल होता है, पर इक्वल में क्या आता है इसके सर? सी अपॉन ए आता है इक्वल में इसके। ठीक है, चलो सॉल्व करते हैं सर। अल्फा है जीरो इंटू बीटा है सर अपना, तो क्या है बीटा? माइनस टू, तो सर एल एच एस तो आया zero into minus two zero, ठीक है भाई जीरो आ गया। Sir C R H S की बात करते हैं, सी है सर जीरो, ए है सर अपना फोर, जीरो अपॉन फोर तो सर जीरो ही आएगा, सही बात है जीरो आया सर, मैच कर गए है ना, मैच कर गए कि हाँ सर दे आर इक्वल, ये सच में इक्वल होते हैं और ये भी सच में सर इक्वल होते हैं। लास्ट में यहां भी लिख लेना हैंस वेरीफाइड। ठीक है बेटा, यस सर, लो भाई हैंस वेरीफाइड। ठीक है, चलो question two is also completed, जल्दी से देख लो भाई, then we will move on to next question number three. चलो आगे चलते हैं, let us move on to next. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना थर्ड आ रहा है बेटा, इसको इरेज करते हैं और ये रहा third question. If alpha and beta are the zeros of the quadratic polynomial this, ठीक है, अपने पास क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ये है, बहुत गौर से सुनना। सबसे पहली चीज जो पॉलिनोमियल हमको दिया गया है वो है f x is equal to we have two x square plus minus five x plus seven. ठीक है, ये हमको पॉलिनोमियल दिया गया है। अल्फा और बीटा के जीरोस हैं, हम इसकी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं वैसे, हम इसकी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं वैसे। तो चलो हम लिखते हैं कि सर यहां पर इसके जो जीरोस हैं वो अल्फा और बीटा हैं, जीरोस आर गिवन है अपन को, हम लेट नहीं कर रहे हैं, वो कह रहे हैं अल्फा एंड बीटा इसके जीरोस हैं, अल्फा एंड बीटा। चलो यार फाइंड करें क्या जीरोस इसके, जैसे अभी अपन ने फाइंड किए थे। ठीक है चलो फाइंड करते हैं। ठीक है चलो, तो sir two x square minus five x plus seven, ये जो पॉलिनोमियल है इसके जीरोस फाइंड करने के लिए सिर्फ एक काम करना है, इक्वल टू जीरो रख के इसको फैक्टराइज कर दो। चलो फैक्टराइज करते हैं सर। सेवन टू ज़ा fourteen, fourteen fourteen fourteen, seven two ज़ा फोर्टीन, यार फोर्टीन सेवन माइनस टू फाइव आ तो रहा है, ठीक है, सेवन टू ज़ा fourteen, seven minus two, five x को बच्चों अपन ऐसे लिखेंगे, देखो फाइव एक्स को अपन ऐसे लिखेंगे बच्चों, गौर से देखना, प्लस का टू एक्स माइनस का सेवन एक्स ऐसे लिखेंगे, क्योंकि minus seven plus two minus five दे देगा, है ना। लेकिन यहाँ गड़बड़ हो रही है, नहीं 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 बेटा, इसको आप फैक्टराइज इजीली नहीं कर सकते हो, मिडिल टर्म स्प्लिट से फैक्टराइज नहीं होगा। एक काम, अब ये वाला मेथड तो हो गया काम खत्म, इस मेथड का तो बेटा कहते हैं ना लंका हो गई इसकी, तो लंका हो गई इसकी, अब छोड़ो इसको। हाँ, इसके नीचे अपन स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ पॉलिनोमियल लिखते हैं जो है a x square plus b x plus c. ठीक है सर, अब मेरी बात सुनना, ए निकाल लिया सर हमने टू, बी निकाल लिया सर हमने माइनस फाइव, सी निकाल लिया सर हमने सेवन। ठीक है भाई, इससे होगा क्या? अरे सब कुछ होगा यार, रुको सर। यहां से गौर से सुनना, यहां से हम सबसे पहले सम ऑफ जीरोस निकालते हैं, अल्फा प्लस बीटा जो होता है माइनस बी अपॉन ए। ठीक है, माइनस माइनस देखो माइनस और फिर b, b already minus five है, माइनस माइनस फाइव तो प्लस फाइव हो जाएगा, ए टू है बेटा, ये आया अल्फा प्लस बीटा। चलिए सर सेकंड निकाल लेते हैं, alpha into beta. Alpha into beta होता है सर सी अपॉन ए, ये होता है सर सी अपॉन ए। ठीक है, सी क्या है सर? सी है सेवन, ए है टू, तो सेवन अपॉन टू। अब देखो सर, सर ये क्यों किया आपने, बताता हूं, अब इसको भूल जाओ थोड़ी देर के लिए। ठीक है, अब हम आते हैं, अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन को पढ़ो जरा, फाइंड अ पॉलिनोमियल, एक पॉलिनोमियल निकालना है। ठीक है, फाइंड अ पॉलिनोमियल, ठीक है, फाइंड अ पॉलिनोमियल, क्वाड्रेटिक ही निकालना है, आपका सिलेबस क्वाड्रेटिक का ही है। ठीक है सर, कैसे निकालते हैं पॉलिनोमियल आपको पता होना चाहिए। के bracket x square minus sum of zeros into x, मैं सम लिख देता हूं अभी बस, ठीक है, sum of zeros into x plus product of zeros, यानी सिर्फ प्रोडक्ट लिखता हूं अभी मैं। ठीक है बेटा, जो सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस है ना यहाँ, ये, ये अल्फा प्लस बीटा नहीं है, अल्फा और बीटा तो इसके जीरोस हैं, नए पॉलिनोमियल के जो जीरोस हैं ना वो ये हैं बेटा, देखो ध्यान से, ये हैं नए पॉलिनोमियल के जीरोस। बात समझ में आई? ये है नए पॉलिनोमियल के जीरोस, मतलब इस पॉलिनोमियल के जो जीरोस हैं, <coughs> इस पॉलिनोमियल के जो जीरोस हैं सर, जीरोस आर, भाई पहला जीरो है अपना ये two alpha plus three beta, two alpha plus three beta, और जो दूसरा जीरो है वो है three alpha plus two beta, three alpha plus two beta, ठीक है। ये दो जी अल्फा एंड बीटा इसके जीरोस थे बेटा, इस नए पॉलिनोमियल के जो हमें बनानी है इसके जीरोस हैं टू अल्फा प्लस बीटा, ये पहला जीरो हो गया, और थ्री अल्फा प्लस टू बीटा ये दूसरा जीरो हो गया। अगर हम इन जीरोस का सम और इन जीरोस का प्रोडक्ट निकाल लें और इस लाइन में लिख दें, आंसर आ जाएगा। यही तो करना है भाई, है ना। तो अपन को नए वाले पॉलिनोमियल के जो नए जीरोस दिए हैं बेटा, इनके सम और इनके प्रोडक्ट निकालने ही है, ठीक है। चलिए तो सर शुरू कर दें हम सबसे पहला काम, एंड दैट इज सबसे पहला काम is sum of the zeros निकालना है। इसको भूल जाओ, इसको थोड़ी देर बाद यूज करेंगे, इसका काम खत्म हो गया। <clears throat> सम ऑफ जीरोस, ध्यान देना बेटा कितना बढ़िया क्वेश्चन है। सर पहला जीरो है two alpha plus three beta, ये पहला जीरो है, ठीक है, प्लस सम निकालना है तो प्लस दूसरा जीरो ये है three alpha plus two beta, three alpha plus two beta, दो जीरोस हो गए, पहला जीरो दूसरा जीरो, ऐड करो टू अल्फा और थ्री अल्फा बेटा हो गया फाइव अल्फा, ठीक है, five alpha plus three beta two beta ये हो गया फाइव बीटा, बिल्कुल सही सॉल्व कर रहे हैं बेटा अपन, इसकी सॉल्व कर रहे हैं कि सम ऑफ जीरोस क्या है भाई, है ना। चलो सर फाइव कॉमन ले लेंगे और ब्रैकेट में आएगा अल्फा प्लस बीटा, ठीक है बच्चों यहां से अब हेल्प लेने की बारी आ गई। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू तो फाइव अपॉइंट टू है, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू तो फाइव अपॉइंट टू है, यहां लिखो भाई, तो यहां लिखेंगे फाइव इंटू फाइव अपॉइंट टू, तो ये आ गया सर ट्वेंटी फाइव अपॉइंट टू, क्या आया ट्वेंटी फाइव अपॉइंट टू। और मेरे प्यारे बच्चे ये नए पॉलिनोमियल के जो नए जीरोस थे उनका नया सम आ गया, इसकी जगह ट्वेंटी फाइव अपॉइंट टू लिखा जाएगा। इतनी बात क्लियर है? यस सर। अब हम ढूंढते हैं बेटा product, let us work for product now, इसकी बात करते हैं, इस पे स्पेस नहीं है, मैं इधर कर रहा हूं, ठीक है सर। <clears throat> हम्म, ठीक है, तो let us find out product of zeros now, ठीक है, क्या सर प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, ठीक है भाई, product of zeros, product of zeros, थोड़ा ध्यान से देखना, कठिन भी लग सकता है, इजी भी लग सकता है। अच्छा जीरोस क्या है सर? ये है zeros, two alpha plus three beta, two alpha plus three beta, ये पहला जीरो हो गया, ब्रैकेट में लिखो इनटू दूसरा जीरो, दूसरा जीरो ये है sir three alpha plus two beta, three alpha plus two beta. चलिए सर मल्टीप्लाई करते हैं, सॉल्व करते हैं। बेटा सबसे पहला काम है टू अल्फा को इन दोनों से मल्टीप्लाई कराना, इन दोनों से, ठीक है। चलो तो sir two alpha into three alpha, sir six alpha square ये आएगा, आया, ठीक है sir. Two alpha into two beta plus का फोर अल्फा बीटा, ठीक है सर, ठीक है। थ्री बीटा की बारी आई अब, three beta into three alpha plus का नाइन अल्फा बीटा, ठीक है sir. Three beta into two beta plus का सिक्स बीटा स्क्वायर। इतना क्लियर है? यस सर। थोड़ा सा क्रिटिकल लग सकता है आपको क्योंकि वहां अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर आ गया, तो घबराने का नहीं है, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनना सर, अपन को यार यहाँ पे इरेज तो करनी पड़ेगा क्योंकि स्पेस चाहिए मुझे वहां। सर सिक्स अल्फा स्क्वायर और सिक्स बीटा स्क्वायर को एक साथ लिखेंगे अपन, six alpha square plus six beta square, ठीक है, डन। फोर अल्फा बीटा और नाइन अल्फा बीटा प्लस में थर्टीन अल्फा बीटा बन जाएंगे। Yes sir, plus thirteen alpha beta, ठीक। अब बेटा मैं यहां इरेज करना चाहता हूं इसको थोड़ा सा, ठीक है, बहुत गौर से सुनना। <coughs> क्या करूं, इसको थोड़ा ऊपर चढ़ा देते हैं, ठीक है, थोड़ी देर के लिए इसको ओवरलैप करा देते हैं। नहीं यार ओवरलैप नहीं कराएंगे, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी फिर। लीजिए यहां रख दिया अपन ने साइड में, ठीक है। लो भाई, चलो अब देखना alpha square plus beta square की पूरी कैलकुलेशन का क्या हाल होने वाला है। चल इधर आ जाओ वापस, सिक्स कॉमन ले लो बेटा इन दोनों से, जल्दी से सिक्स कॉमन ले लेते हैं इन दोनों से। सिक्स जैसे ही कॉमन लिया, ब्रैकेट में आया alpha square plus beta square, ठीक है, plus thirteen alpha beta, plus thirteen alpha beta. चल चल अब क्या करना है सर, अब थोड़ा सा देखो स्पेस क्यों बनाया मैंने, ध्यान से देखना। Alpha square plus beta square का कोई एक्चुअल फॉर्मूला नहीं होता, इसका फॉर्मूला बनाएंगे अपन, ठीक है। थोड़ा सा बाहर करता हूं मैं, यहां अलग से करते हैं, अभी इसको छोड़ रहा हूं मैं। Alpha square plus beta square का थोड़ा सा ऑपरेशन करते हैं अपन, ठीक है। <clears throat> सुनो यार, alpha square plus beta square में अगर मुझे, अगर मुझे प्लस का टू अल्फा बीटा मिल जाए अंदर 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 की बात हो रही, बाहर की बात नहीं हो रही, अंदर। अगर प्लस का टू अल्फा बीटा मिल जाए तो ये बन जाएगा बेटा अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, और अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू अपन यहां से उठा लेंगे फाइव अपॉइंट टू, है ना। लेकिन सर ये अपने पास है ही नहीं है, प्लस का टू अल्फा बीटा है ही नहीं है, तो प्लस का टू अल्फा बीटा अपन लगा सकते हैं अपनी मर्जी से। प्लस का टू अल्फा बीटा तब लगा सकते हैं जब अपन माइनस का टू अल्फा बीटा भी लगा लें, तो इतना पार्ट बन जाएगा बेटा अपना क्या, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर और माइनस का टू अल्फा बीटा अपन लिख दें ऐसे ही। बात समझ में आ गई? ये इस ब्रैकेट के अंदर होगा, बात क्लियर है ना? ठीक है सर, तो इसको लिखते हैं सिक्स ब्रैकेट, बेटा ध्यान देना जरा, alpha square plus beta square, ठीक है। अब मैं इसी में बेटा, इसी में अंदर ही अंदर हो रहा है ब्रैकेट के अंदर, प्लस टू अल्फा बीटा लिख दिया मैंने, तो आपको पता है कि सर अब आपको माइनस का टू अल्फा बीटा भी लिखना पड़ेगा, है ना। ठीक है सर, और अपन ने क्या करा, इतने पार्ट को अपन ने पैक कर दिया और ब्रैकेट लगा दिया, प्लस का थर्टीन अल्फा बीटा बाहर लिखा है, प्लस का थर्टीन अल्फा बीटा अपन ने बाहर लिख दिया। ठीक है, बात क्लियर है? I hope बात समझ में आई होगी। ठीक है, तो सर ये बन गया six bracket alpha plus beta का होल स्क्वायर, ठीक है, ये पूरा A square plus B square plus two A B, तो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर और माइनस टू अल्फा बीटा, फिर प्लस थर्टीन अल्फा बीटा। आराम से इस, बेटा इसका सॉल्यूशन करेंगे, जल्दबाजी नहीं है। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू फाइव अपॉइंट टू है बेटा, फाइव अपॉइंट टू का स्क्वायर होगा ट्वेंटी फाइव अपॉइंट फोर, बिल्कुल होगा sir, minus two into alpha into beta, alpha into beta, sir alpha into beta इसकी बात कर रहा हूं बेटा मैं, I am talking about this, two into alpha into beta, alpha into beta है सेवन अपॉन टू, है ना, seven upon two, sir two into seven upon two, ठीक है सर, ब्रैकेट क्लोज, और इस ब्रैकेट के बाहर सिक्स का मल्टीप्लाई है और प्लस का थर्टीन इंटू अल्फा बीटा यहां भी है, अल्फा बीटा की वैल्यू है सेवन बाई टू, तो यहां सेवन बाई टू लिखते हैं। समझ में आई बात? अब देखो नंबर्स ही नंबर्स आ गए, सॉल्व करना है अपन को बस। <clears throat> टू से टू कट हो गया, एक बार मैं कंफर्म कर लूं, एक बार रुक जाओ जरा क्रॉस चेक कर लूं। ठीक है, six four nine ten eleven twelve thirteen, ठीक है, सिक्स कॉमन ले लिया, ठीक है, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta, ठीक है, हम्म, राइट, ठीक है, सही है, <clears throat> डन। तो सर ये आया सिक्स ब्रैकेट एलसीएम आएगा, एलसीएम छोड़ो अभी तो नॉर्मल लिखते हैं, twenty five upon four minus seven upon one plus thirteen seven ज़ा ninety one, ninety one upon two, ये आया। इसका एलसीएम वेलसीएम लेके ये आएगा twenty five minus twenty eight upon four और ये आ जाएगा माइनस का थ्री अपॉन फोर, है ना। <clears throat> सिक्स इंटू ये पूरा आ जाएगा माइनस का थ्री अपॉन फोर प्लस का नाइन्टी वन अपॉन टू, ठीक। चलो सर टू से इनको सिंपल कर देते हैं, टू थ्री ज़ा टू टू ज़ा, तो सर ये बना अपना माइनस का नाइन अपॉन टू और नाइन्टी वन अपॉन टू माइनस का नाइन अपॉन टू, ये बना नाइन्टी वन अपॉन टू माइनस का नाइन अपॉन टू, ठीक है। एलसीएम आएगा अपना वही टू, नाइन्टी वन माइनस नाइन यानी नाइन्टी माइनस एट यानी एट्टी टू, फोर्टी वन आया सर। देख रहे हैं प्रोडक्ट कितनी देर में आया, फोर्टी वन आया प्रोडक्ट। बच्चों क्रॉस चेक करना, कहीं गलती निकले तो मुझे कमेंट में बताना। तो प्रोडक्ट आ गया, जैसे बेटा सम ऑफ जीरोस आया था ये, अब प्रोडक्ट ऑफ जीरोस आ गया फोर्टी वन। क्या आया सर ये फोर्टी वन, बहुत देरी के बाद ये फोर्टी वन आया, ठीक है, समझ गए? यस सर, बस खत्म हो गया <clears throat> क्वेश्चन खत्म। देखो क्वेश्चन कैसे खत्म है बताता हूं, आंसर लिख रहा हूं अब मैं डायरेक्ट, ठीक है, I am writing answer now. Purple से लिख देता हूं, ये आंसर बेटा के, ठीक है sir, के bracket x square minus sum of zeros, sum of zeros आया था twenty five upon two, twenty five upon two into x plus product of zeros plus product of zeros, product of zeros ये पूरा सॉल्व होके फोर्टी वन आया, forty one bracket close, this is our answer, ये अपना आंसर आ गया। डन, जल्दी से कॉपी कर लो question number three, then we will move on to next question number four. चलिए आगे चलते हैं, मूविंग अहेड नाउ। <coughs> चलिए आई होप आपको समझ में आया होगा। ट्वेंटी फाइव, हम्म, Twenty five upon four, seven upon two, seven four ज़ा twenty eight minus three upon four, two three ज़ा टू टू ज़ा, तो minus nine upon two, seven thirteen seven ज़ा ninety one upon two, ninety one upon two minus nine upon two. ठीक है, सही है बेटा, इट इज फाइन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर ये रहा सर, जल्दी से देख लेंगे। <clears throat> Question says obtain the zeros of the quadratic polynomial this and verify the relation between its zeros and coefficients. First and second question जैसा है, बस रूट वाला है तो डरना नहीं है। हमें पहले पॉलिनोमियल लिख लेनी है बेटा। पॉलिनोमियल है three x square minus eight x plus four root three plus four root three. ठीक है, चलो लाइन लिखनी पड़ेगी पहले आपको अल्फा बीटा वाली। चलो इसको मान लेते हैं let the zeros, let the zeros of this polynomial be, let the zeros be alpha and beta. ठीक है, अल्फा एंड बीटा इसके जीरोस हैं सर। ठीक, चलो जीरोस निकालें। जीरोस के लिए आपको पता ही है कि सर जो भी पॉलिनोमियल हो उसको इक्वल टू जीरो रख के सॉल्व कर दें। ठीक है, चलो सॉल्व करते हैं। ठीक है, चलो पहली condition sir a, a x square का ए और ये सी इनका मल्टीप्लाई होता है, तो सर ये क्या आएगा, ये आएगा बच्चा थ्री इंटू फोर, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और रूट टू, ट्वेल्व और रूट टू। ठीक है, ट्वेल्व रूट ट्वेल्व रूट थ्री आया। क्या आया बेटा, ट्वेल्व रूट थ्री। तो सर ट्वेल्व रूट थ्री का एलसीएम लेंगे, ट्वेल्व रूट थ्री आया, <clears throat> इसको ब्रेक करेंगे। ब्रेक करने का तरीका यही है सर, ट्वेल्व को ब्रेक करेंगे, टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व और root three into root three. ठीक है सर, बीच में एट चाहिए, ये आया थ्री टू ज़ा सिक्स। बेटा ये एट रूट थ्री एक्स होगा क्योंकि थ्री टू ज़ा सिक्स आ गया। अगर मैंने सिक्स रूट थ्री ले लिया, बीच में eight root three, eight six, और अगर मैंने इसको टू रूट थ्री मान लिया तो ऐड होके माइनस माइनस के दोनों होके मुझे माइनस का एट रूट थ्री दे देंगे। ठीक है, ठीक है, एट रूट थ्री दे देंगे। और अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स। कुछ गड़बड़ सी लग रही है इस क्वेश्चन में मुझे, रुक जाओ ज़रा। <clears throat> Let me just check this question, एक सेकंड रुकना बच्चों, just hold on for a second.
Okay, so this is under root three x square बच्चों, this is under root three x square, ये under root three x square है, ठीक है, ये इसमें करेक्शन है। So this is under root three x square, क्योंकि हो नहीं रहा था फिर वो, ठीक है। सो सर ये हो गया अपना under root three x square, let me just write it down like this, under root three x square. अभी क्लियर है, अब हो जाएगा, देखो कितनी आराम से। चलो पहला कंडीशन होता है सर कि ये ए और ये सी, इन दोनों का मल्टीप्लाई, तो root three into four root three, ये होगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, सर ट्वेल्व आएगा, ठीक है। अब ट्वेल्व को ऐसे स्प्लिट करो कि एट आ जाए, माइनस का एट आ जाए, तो बेटा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और सिक्स माइनस का सिक्स और माइनस का टू, सिक्स माइनस का सिक्स और माइनस का टू मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस का ट्वेल्व आएगा, माइनस का टू और माइनस का सिक्स ऐड करोगे तो माइनस का एट आएगा, माइनस का एट चाहिए, तो माइनस का सिक्स और माइनस का टू आ गया, माइनस का सिक्स और माइनस का टू आ गया, ठीक है सर। तो एट एक्स को लिखेंगे माइनस का सिक्स एक्स माइनस का टू एक्स, ये एट एक्स को अपन ने लिख दिया ऐसा, प्लस का four root three is equal to zero और रूट थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। चलो अब कॉमन लेने के लिए गौर से देखना बेटा, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा नहीं तो आपको, इन दोनों से कॉमन कैसे आएगा देखना। रूट थ्री एक्स स्क्वायर को मैंने लिखा x into x minus six को मैं लिख सकता हूं थ्री इंटू टू, लेकिन थ्री इंटू टू के थ्री को लिख सकता हूं root three into root three, देखो root three into root three into two है ना। सिक्स को we can write three two जा सिक्स, थ्री को रूट थ्री रूट थ्री लिख दिया और एक्स लिख दो। अच्छा same goes with this also, तो यहां तो ज्यादा आपको ओपन करके नहीं लिखना पड़ेगा क्योंकि माइनस टू एक्स और प्लस फोर रूट थ्री को अपन लिख सकते हैं two into two root three is equal to zero, common लेंगे अपन, ठीक है। चलो <clears throat> बेटा इनसे और इनसे कॉमन लेना है, ठीक है, इन दोनों से कॉमन लेना है। तो बच्चों देखो गौर से देखना यार, बहुत गौर से देखना, root three x common, root three x common, तो sir root three x common आ गया, ब्रैकेट क्या बचा सर, एक्स बचा माइनस रूट थ्री बचा, रूट थ्री इंटू टू बचा, टू रूट थ्री बचा, है ना। यहां से बचा सर एक्स माइनस <coughs> यहां से बचा टू रूट थ्री, ठीक है। अब बेटा x minus two root three यहां से बचा तो यहां भी x minus two root three ही लिख दो आप, x minus two root three, ठीक है। और कॉमन क्या आएगा मैं बता देता हूं, सुनो, कॉमन आएगा, मेरी बात सुनना बेटा, ये पहला है, इससे जो भी कॉमन गया होगा x रिमेनिंग था, है ना, तो x अगर रिमेनिंग यहां बचा तो माइनस टू कॉमन चला गया होगा। क्या कॉमन चला गया होगा बेटा? Minus two, minus two common गया होगा तभी तो x बचा हुआ ब्रैकेट में आ गया, तो सर माइनस का टू कॉमन आ गया यहां से भी और यहां से भी, ठीक है। चलो तो सर अब x minus root two root three, x minus two root three ये भी कॉमन ले लो, x minus two root three common, bracket close, <clears throat> root three x minus two, root three x minus two is equal to zero. Sir पहला ब्रैकेट जो है इक्वल टू जीरो लेंगे, x minus two root three और x की वैल्यू आ गई सर टू रूट थ्री, तो ये अल्फा आ गया बेटा, पहला जीरो आ गया अपना, ठीक है। ये दूसरा bracket root three x minus two is equal to zero, minus two वहां जाएगा प्लस टू हो जाएगा, तो x की वैल्यू आ गई plus two upon root three, ये बीटा आ गया, दिस इज बीटा, ये अल्फा है और ये बीटा है। तो सर अल्फा आया two root three, two root three, और जो बीटा आया वो x की दूसरी वैल्यू आया टू अपॉन रूट थ्री, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है सर। अब क्या करें सर, अब बारी है वेरीफाई द रिलेशन, चलो रिलेशन वेरीफाई करा दें, ठीक है, वेरिफिकेशन। चलो तो वेरिफिकेशन किस चीज का, सबसे पहले सम का वेरिफिकेशन करते हैं, सम ऑफ जीरोस का वेरिफिकेशन करते हैं। सर ये क्या होता है, ये होता है बच्चों alpha plus beta is equal to minus b upon a, minus b upon a, ये होता है सर, ठीक है। चलो अपन सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन उसके पहले अपन ए बी सी निकाल लेंगे, ठीक है बेटा। ए एक्स स्क्वायर यानी ए हो गया root three, let me just write it over here, a हो गया सर रूट थ्री, बी है माइनस एट, सी है फोर रूट थ्री, बी है माइनस एट, सी है फोर रूट थ्री।
ठीक है, चलो भाई अल्फा प्लस बीटा कर लेते हैं। अल्फा सर क्या है, टू रूट थ्री है, चलो भैया two root three plus beta है two upon root three, two upon root three कर दिया सर, है ना। चलो सर एलसीएम लेते हैं, क्योंकि लेकिन एलसीएम लेने से पहले टू और टू कॉमन ले लेते हैं। टू कॉमन आ गया सर, ब्रैकेट यहां बचा रूट थ्री अपॉन वन और यहां बचा प्लस का one upon root three, one बचेगा जब टू चला जाएगा। ठीक है, अब एलसीएम लेंगे इसका, तो सर ये क्या बनेगा बेटा, एलसीएम लेने पर ये बनेगा three plus one upon root three, ये बन जाएगा, है ना। एलसीएम रूट थ्री आएगा, थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, four two eight, eight upon root three बेटा ये आया अल्फा प्लस बीटा, ये फोर, फोर टू एट, तो ये आ गया alpha plus beta. Sir minus b upon a solve करते हैं, माइनस बी है sir minus eight, minus eight upon a, a है sir root three, minus minus plus, तो ये एट अपॉन रूट थ्री आया। मैच करो बेटा, दोनों इक्वल आ गए, है ना, तो हो गया वेरीफाइड। लास्ट में लिख देना hence verified. Sum of zeros अपन ने वेरीफाई कर दिया, चलो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस कर देते हैं अब, है ना। Let me just erase this. Product of zeros verify करते हैं सर, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। चलो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस होता है sir alpha into beta is equal to c upon a, ये होता है सर। चलो अल्फा क्या है सर, जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। अल्फा था two root three, two root three into beta क्या है, बीटा है two upon root three, two upon root three, ठीक है। रूट थ्री से root three cancel, two two ज़ा फोर, तो एल एच एस आया अल्फा प्लस बीटा आया फोर। चलो सर सी अपॉन ए देख लेते हैं। सी है सर फोर रूट थ्री, देखो ये लिखा हुआ है four root three upon a है रूट थ्री, रूट थ्री से root three cancel, we have four, तो सर ये भी देखो वेरीफाई हो गया। तो अपन ने वेरीफाई कर दिया, क्वेश्चन फोर भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। जल्दी से देख लो बेटा, let us move on to question five then. चलें आगे, लेट अस मूव ऑन, ठीक है। चलिए इरेज कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव ये रहा। If alpha and beta are the zeros of polynomial this, find a quadratic polynomial whose zeros are 1 upon alpha and 1 upon beta. आराम से आ जाएगा, सुनो। दो सेक्टर्स हैं बेटा, दो सेक्टर्स हैं, ठीक है।
एक पॉलिनोमियल अपन को दिया गया है six y square minus seven y plus two, ठीक है, और इसके जो जीरोस दिए गए हैं, कमाल की बात यह है बेटा कि इसके जो जीरोस दिए गए हैं वो अल्फा एंड बीटा है, है ना। Zeros are alpha and beta, ये अल्फा एंड बीटा इसके जीरोस हैं, ठीक है, ओके। अब मेरी बात सुनो यार, बात ऐसी है कि six y square minus seven y plus two, इससे ए बी सी एक्सट्रैक्ट कर लो। तो सर ए क्या आएगा, ए वाई स्क्वायर तो ए आ गया सिक्स, बी वाई तो माइनस सेवन, बी आ गया माइनस सेवन, सी टू आ गया सर, ठीक है। बच्चों अल्फा प्लस बीटा निकालना बेटा यहां से जरा, sir sum of zeros alpha plus beta होता है, माइनस बी अपॉन ए होता है सर, यहां माइनस बी अपॉन ए, ठीक है। तो सर माइनस माइनस सेवन तो ये प्लस का सेवन बन जाएगा, अपॉन ए सिक्स है सर, सेवन अपॉन सिक्स आया अल्फा प्लस बीटा, ठीक है, सेवन अपॉन सिक्स आया अल्फा प्लस बीटा, ठीक है सर। अब कर देते थे alpha into beta, alpha into beta होता है सी अपॉन ए, ठीक है, सी अपॉन ए, सी है सर टू, ए है sir six, two upon six, simple कर देंगे वन अपॉन थ्री आ जाएगा सर, है ना भैया। सी है टू, ए है सिक्स, टू अपॉन सिक्स, इसको सिंपल कर देंगे, टू से काट देंगे, टू वन जा टू थ्री जा, तो वन अपॉन थ्री आ गया। अब इसको साइड में कर दो सर। अब हमें जो नया पॉलिनोमियल निकालना है, <clears throat> find a polynomial, find a polynomial. आपको पता है पॉलिनोमियल कैसे फाइंड किया जाता, कैसे बनाया जाता, कैसे बनाया जाता सर? अरे इस फॉर्मूले से, इस तरीके से, k bracket x square minus sum of zeros of this polynomial, इस पॉलिनोमियल के जीरोस का सम इंटू एक्स प्लस इसी पॉलिनोमियल के जीरोस का प्रोडक्ट, है ना। तो ये तरीका होता है। अब इसके जीरोस क्या है, नए वाले पॉलिनोमियल जिसको फाइंड करना है वो पहला जीरो है अल्फा वन अपॉन अल्फा, पहला जीरो है बेटा, इसके जो जीरोस हैं, जो जीरोस हैं सर, पहला जीरो है इसमें वन अपॉन अल्फा और जो दूसरा जीरो है वो है वन अपॉन बीटा। सर ये है, ये है पहला जीरो, ये है दूसरा जीरो। तो भैया सम निकालो इनका, प्रोडक्ट निकालो, क्योंकि जब बात हो रही है सम ऑफ जीरोस तो इनके सम की बात हो रही, जब बात हो रही है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस तो इनके प्रोडक्ट की बात हो रही है। तो यही वैल्यूज निकालनी है और यहां पर पुट कर देनी है, खत्म। ठीक है, तो चलो भाई सम ऑफ जीरोस निकाल लेते हैं पहले। सम ऑफ जीरोस, क्या है सर? जीरोस हैं वन अपॉन अल्फा और वन अपॉन बीटा, दोनों को ऐड कर दो भाई, एलसीएम आएगा अल्फा बीटा और ऊपर आ जाएगा बीटा प्लस अल्फा, यही तो होगा। ठीक है सर, बीटा प्लस अल्फा यहां पर वैल्यू है बीटा प्लस अल्फा है alpha plus beta seven upon six. Sir यहां लिखेंगे ऊपर अपन seven upon six upon alpha in alpha into beta की वैल्यू है one upon three, one upon three है ना, थ्री सेवन के साथ वैसे काट सकती है और वन सेवन के सिक्स के साथ, तो seven into three upon six into one, three ने सिक्स को काट दिया टू टाइम्स, तो ये आया सेवन अपॉन टू, ये आया बेटा सम, इसकी जगह आएगा सेवन अपॉन टू। अब निकालते हैं प्रोडक्ट, अब निकालते हैं sir product of zeros, product of zeros. ठीक है दोस्त, तो सर ये कैसे निकलेगा? जीरोस क्या है सर? पहला जीरो है वन अपॉन अल्फा इंटू दूसरा जीरो है वन अपॉन बीटा, मल्टीप्लाई कर दो दोनों का, तो सर ये होगा one upon one into one one, alpha into beta alpha beta, और अल्फा बीटा की वैल्यू है वन अपॉन थ्री, तो सर यहां वन अपॉन थ्री का reciprocal three upon one, one upon one upon three, one upon इसकी वैल्यू वन अपॉन थ्री है, थ्री ऊपर पहुंच जाएगा रेसिप्रोकल तो थ्री अपॉन वन आएगा, थ्री आ गया। लो भाई आंसर लिख दो, खत्म करो भाई। <clears throat> देखो आंसर आएगा sir K bracket x square minus sum of zeros into x, sum of zeros है सेवन अपॉन टू, तो सेवन अपॉन टू लिखेंगे into x plus product of zeros है थ्री, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस थ्री लिखा। सर यही हमारा आंसर हो गया। नीचे ये लिखना जरूर जरूर भूलना मत बेटा, लिखना भूलना मत। क्या? K is a non zero real constant, a non zero real constant. ठीक है sir, K is a non zero real constant. बात क्लियर है? <clears throat> चले चलिए सर मूविंग अहेड, आगे चलते हैं भाई क्वेश्चन सिक्स पे। ठीक है, क्वेश्चन सिक्स पे चलते हैं। <coughs> चलो क्वेश्चन सिक्स देखते हैं बेटा, इसको इरेज करते हैं और ये रहा हमारा question number six. Okay, question six है if one zero of a polynomial, ये पॉलिनोमियल दिया है, ओ पॉलिनोमियल बढ़िया दिया यार, देखना अच्छे से। पॉलिनोमियल है three x square Minus eight k plus eight k नहीं है, एट एक्स है, क्या कर रहे हो भाई, प्लस टू के प्लस वन। देखो टू के प्लस वन को मैंने ब्रैकेट में लिख दिया और जरूरी भी है बेटा, क्यों उन्होंने नहीं लिख के दिया, वो क्यों लिख के देंगे, वो तो आपको कंफ्यूज करना चाहते हैं। यहां से एबीसी निकालो, a x square plus b x plus c, ठीक है। चलो तो सर ए हो गया three, a is equal to three, b हो गया minus eight, b is equal to minus eight, c हो गया टू के प्लस वन, सी हो गया सर टू के प्लस वन, ये हो गया c। Done, clear? Yes sir, हो गया। अब इन्होंने ये कहा कि एक जीरो, पहले तो अपन को जीरोस लिखने पड़ेंगे कि let the zeros be alpha and beta, है ना, let the zeros be alpha and beta, कि सर इन दोनों को हमने अल्फा और बीटा को इस पॉलिनोमियल का जीरो मान लिया, ठीक है, ओके। अब बात आती है बेटा कि हमें एक जीरो दूसरे का सेवन टाइम्स दिया गया। गौर से सुनना कि अगर अल्फा की जगह हम सिर्फ अल्फा ही लिखें तो जो बीटा होगा ना वो इसका सात गुना होगा, यानी सेवन अल्फा, सेवन टाइम्स अल्फा। तो अल्फा की जगह अल्फा चलेगा, बीटा की जगह सेवन अल्फा चलेगा। ये है बेटा, समझे क्या? कोई दिक्कत है? नहीं होनी चाहिए। तो सर हमें तो दो ही फॉर्मूले आते हैं बस, कौन से सर? एक तो alpha plus beta is equal to minus b upon a, देखते हैं सर इससे कुछ होता कि नहीं, और एक है alpha into beta is equal to c upon a, देखते हैं सर इससे होता कुछ कि नहीं। बेटा दोनों का ही उपयोग करना पड़ेगा, ठीक है। चलो अल्फा की जगह क्वेश्चन के अनुसार हमने अल्फा ही लिया, बीटा जो है उसका अल्फा का अपने भाई का सात गुना ज्यादा है, यानी सेवन अल्फा हो जाएगा, is equal to minus b minus minus eight, तो ये एट हो गया अपॉन ए की जगह थ्री। तो सर ये आ गया eight alpha is equal to eight upon three, eight से एट कट गया तो अल्फा आया सर वन अपॉन थ्री। क्या आया अल्फा? One upon three. सर अगर अल्फा वन अपॉन थ्री आया, अगर अल्फा वन अपॉन थ्री आ गया सर तो बीटा क्या आएगा? अरे भाई बीटा आएगा seven into alpha, alpha one upon three है तो seven into one upon three मतलब सेवन अपॉन थ्री, ये बीटा है बेटा।
This is beta, ये बीटा की वैल्यू आ गई, यानी दूसरा जीरो है, ठीक है। अब यहां थोड़ा सा काम करते हैं और के की वैल्यू निकालते हैं बच्चों। अल्फा की जगह, अब तो अल्फा बीटा दोनों आ गए, अब अल्फा की जगह अल्फा मत लिखना, अल्फा की जगह वन अपॉन थ्री लिखना, one upon three into sir beta की जगह, बीटा भी ऑलरेडी हमने निकाल लिया है बेटा, सेवन अपॉन थ्री है, is equal to C upon A, C है sir two K plus one upon A है सर थ्री, ठीक है। ये आया seven upon nine is equal to two K plus one upon three, three से ये गया थ्री टाइम्स, ठीक है। अब थ्री जो इधर है ना वो इधर आ जाएगा, मल्टीप्लाई कर देगा, तो सेवन इज इक्वल टू थ्री टू जा सिक्स के, थ्री वन जा थ्री, तो प्लस का थ्री, ठीक है सर। अब बहुत गौर से देखना, थ्री को यहां भेज दो, सेवन माइनस थ्री हो जाएगा, six K is equal to seven minus three यानी four, six K is equal to four, K is equal to four upon six. इसको काटा पीटी करो टू से, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, ये आंसर आ गया के की वैल्यू, ठीक है दोस्त, समझ में आई पूरी लीला? ये है बेटा पूरी कहानी। जल्दी से क्वेश्चन नंबर सिक्स को भी सुला दो बेटा, ठीक है, चलो। डन। चलिए sir, moving ahead, question number six completed, question number seven की तरफ भागते हैं अब अपन। इरेज, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन ये रहा सर, जल्दी से पढ़ेंगे और इसको भी जल्दी से सुला देंगे अपन। क्वेश्चन कह रहा है कि अगर एक जीरो इस पॉलिनोमियल का इज वन अपॉन टू, गौर से सुनो, ये है पॉलिनोमियल और ये है एक जीरो, यानी अल्फा मान लेंगे इसको alpha. Find the value of lambda and other zero. Lambda की वैल्यू भी, ये लैम्डा होता है L A M B D, L E M B D L, lambda, ठीक है। और अदर जीरो यानी बीटा भी निकालनी है, बीटा की भी वैल्यू निकालनी है। अब सुनो, पहली कहानी तो अपन को लिखनी पड़ेगी, let the zeros be, let the zeros of polynomial, let the zeros of polynomial 2x square plus 3x plus lambda, lambda ऐसा होता थोड़ा सा टी, टेढ़ा T, are alpha and beta, are alpha and beta, ठीक है, अल्फा एंड बीटा मान के चलो कि, अ, वो है, ये जीरोस हैं। अब वो कह रहे हैं एक जीरो जो है वो वन अपॉन टू है, ठीक है भाई, मान ली तुम्हारी बात। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो अल्फा है वो वन अपॉन टू है, एक जीरो अपन ने वन अपॉन टू मान लिया, बीटा अपन को नहीं पता। अच्छा एक चीज और सुनो, ये जो जीरोस होते हैं ना, they are the values of x only, तो ये कुछ नहीं, ये एक्स की ही वैल्यू है, एक्स की ही वैल्यू अपन को दी गई है वन अपॉन टू। तो सर ये कौन सी क्या वैल्यू होती है, जीरो होता क्या है? ये एक ऐसी वैल्यू होती है जो अगर आपने इस पॉलिनोमियल में रख दी तो पूरा का पूरा पॉलिनोमियल इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो यही काम अपन को यहां करना है। तो sir two x square plus three x plus lambda, जैसे ही ये वैल्यू हम इस पॉलिनोमियल में पुट करेंगे बच्चों, गौर से देखना क्या हो जाएगा। टू इंटू वन अपॉन टू का स्क्वायर, एक्स की जगह वन अपॉन टू है, वन अपॉन टू का स्क्वायर वन अपॉन फोर होगा, plus three into x, three into one upon two, ठीक है, प्लस लेमडा। जैसे ही हमने ये एक्स की वैल्यूज रखी, जीरो रखी, इक्वल टू जीरो आ जाएगा, ये मत भूलना बेटा, ठीक है। चलो इसने इसको कैंसिल कर दिया टू टाइम्स, तो ये आया one upon two plus three upon two plus lambda is equal to zero. तो four upon two, four upon two plus lambda, four upon two plus lambda is equal to zero. तो ये टू आया, two plus lambda is equal to zero, lambda is equal to minus two, है ना। ये टू उधर गया तो लेमडा की वैल्यू आ गई सर माइनस टू, ठीक है भाई, लेमडा की वैल्यू आ गई माइनस टू। तो पहला काम तो हो गया find the value of lambda. अब find the other zero, beta भी निकालो। तो अब अपन इस पूरे पॉलिनोमियल को थोड़ा सुंदरीकरण करके लिखेंगे, two x square plus three x plus lambda, और लेमडा की वैल्यू आई माइनस टू, तो अब लेमडा नहीं लिखेंगे अपन, लिखेंगे इसकी जगह माइनस टू, ठीक है। अब ये है पॉलिनोमियल अपना, क्योंकि लेमडा की वैल्यू तो आ गई, तो भाई लेमडा की वैल्यू आ गई तो we can put the value of lambda over here, है ना भाई, इसकी वैल्यू को अपन यहां लिख सकते हैं भाई, ठीक है। अच्छा, अल्फा प्लस बीटा या अल्फा इंटू बीटा का इस्तेमाल अब किया जा सकता है। अल्फा इंटू बीटा का इस्तेमाल कर लो या अल्फा प्लस बीटा का इस्तेमाल कर लो, आपकी इच्छा। ये सी अपॉन ए है सर, ठीक है। अल्फा की वैल्यू एक जीरो अपन को दिया था वन अपॉन टू, ठीक है sir, into beta is equal to C upon A. भाई गौर से देखो, सी है minus two, minus two upon A है टू, ए की जगह टू लिखा, ठीक है। तो सर ये आया one upon two beta is equal to minus one.
ठीक है, माइनस का वन आएगा, कट जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। भैया टू यहां जाएगा इसके पास, तो beta is equal to minus two answer, है ना, two into one, two into minus one minus two, तो बीटा आ गया, दूसरा जीरो आ गया, अदर जीरो इज माइनस टू। जल्दी से बेटा इसको कॉपी कर लो, then we will move on to eighth question. <coughs> फिर अपन एट्थ क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। चलिए moving on to question number eight now. चलो भाई ये रहा क्वेश्चन नंबर एट, दिखा दिखा सा लग रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे कर चुका हूं मैं ये क्वेश्चन। चलो देखते हैं, हाँ ये कर चुके हैं शायद पार्ट नंबर टू में या वन में किया था I guess. If one zero of a polynomial is reciprocal of the other, ये पॉलिनोमियल दिया है, पॉलिनोमियल कॉपी कर लेते हैं पहले। पॉलिनोमियल है sir a square plus nine bracket close x square plus thirteen x plus six a, ठीक है। चलो एबीसी निकाल लें सबसे पहले। कैपिटल ए चलेगा बेटा यहां, ध्यान रखना क्योंकि स्मॉल ए ऑलरेडी है, तो a x square standard form of quadratic equation लिखेंगे प्लस बी एक्स प्लस सी, ठीक है सर। तो ए क्या आएगा सर, ए आ जाएगा अपना एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर मैच हो गया, ए ये पूरा आ जाएगा ए स्क्वायर प्लस नाइन, एक्स से एक्स मैच हो गया, बी हो गया थर्टीन, कैपिटल बी हो गया सर थर्टीन, सी हो गया पूरा सिक्स ए, सी हो गया सर सिक्स ए, ठीक है। एक कंडीशन दी गई है सर, क्या क्या गिवन है सर? सर गिवन है कि रेसिप्रोकल है, जीरोस रेसिप्रोकल है, मतलब अगर इसके जीरोस अल्फा एंड बीटा है तो भैया अल्फा को अगर मैंने अल्फा ही लिखा तो बीटा अपने भाई अल्फा का रेसिप्रोकल होगा, तो बीटा की जगह हमें वन अपॉन अल्फा लिखना पड़ेगा। मान के चलो अल्फा अगर फाइव होता तो बीटा वन अपॉन फाइव होता, है ना, अगर होता तो। तो भैया ये हो गया अल्फा एंड बीटा, एक लाइन जरूर लिख लेना, मैं लिखना भूल गया। Let the zeros of this polynomial be alpha and beta, ठीक है। चलो अब बहुत आसान है, जब रेसिप्रोकल वाले दिए हो ना तो बेटा आंख बंद करके, मतलब आंख भी बंद नहीं करना है, alpha into beta is equal to c upon a लगा देना, खत्म, is equal to c upon a, ये लगा देना, ठीक है, ओके सर। तो अल्फा की जगह बच्चों अपन को अल्फा ही लिखना है, इंटू बीटा की जगह बच्चों according to question one upon alpha लिखना is equal to c upon a. C है सर सिक्स ए, ए है sir a square plus nine, six a upon a square plus nine.
अल्फा से अल्फा कट गया, we have a one is equal to six a upon a square plus nine. A square plus nine यहां जाएगा, वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, we have a square plus nine into one, a square plus nine is equal to six a. बेटा सिक्स ए को यहां लाओ, a square plus nine minus six a is equal to zero. बच्चों ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया, लेकिन ये होल स्क्वायर बन रहा है, देखो कैसे, ए का स्क्वायर प्लस ये होता है थ्री का square minus two a three is equal to zero, minus two a b, two a b, a square plus b square minus two a b, या x square plus y square minus two x y, कुछ भी मान सकते हो बच्चों। तो ये ए माइनस थ्री का होल स्क्वायर बन गया इक्वल टू जीरो। जीरो पे भी स्क्वायर लगा दो, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो तो जीरो ही रहेगा। स्क्वायर से स्क्वायर बेटा कंपेयर कर दी, हटा देंगे अपन उसको, तो a minus three is equal to zero, bases are equal, minus three उधर जाएगा, a is equal to three, यही बेटा अपना आंसर है, a is equal to three. ठीक है, इसमें कोई दिक्कत हो तो बताना बेटा। क्वेश्चन एट भी अपना कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, let us move on to question number nine now. Question number nine पे चलते हैं बच्चों, let us move on to question number nine. ये रहा क्वेश्चन नंबर नाइन बेटा। चलो भाई क्या है सर ये क्वेश्चन है भाई, find a quadratic polynomial whose zeros are. बेटा ये जीरोस दिए और हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालनी है। अच्छा जीरोस क्या है, चलो इसको मान लेते हैं अल्फा दिया है और इसको मान लेते हैं बेटा कि बीटा दिया है। ठीक है, और मेरे प्यारे बच्चे एक बात बताओ, अगर हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फाइंड करनी हुई तो तरीका तो एक ही है, आपको याद होगा, k bracket x square minus sum of zeros, sum of zeros into x plus product of zeros. ठीक है, sum of zeros into x plus product of zeros, ये है फॉर्मेट। तो सर हमें दो चीजें निकालनी पड़ेंगी, क्या, एक तो सम ऑफ जीरोस, इसके जो जीरोस दिए ना वो दोनों, उनका सम, और उन्हीं का हमें प्रोडक्ट भी निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो चलो सर सम निकालते हैं और फिर प्रोडक्ट निकालते हैं। चलो sum, sum of zeros, <coughs> sum बोले तो अल्फा प्लस बीटा। ठीक है, तो सर अल्फा है अपना three plus root five upon five, three plus root five upon five और plus three minus root five upon five, ठीक है। एलसीएम आपको पता ही है, एलसीएम सेम आएगा सर फाइव। सर ये दोनों में कोई चेंज नहीं आएगा, जब दोनों के डिनोमिनेटर सेम है तो एलसीएम सेम ही आता है। Plus three minus root five, ठीक है। चलो सर क्या कटेगा, प्लस का रूट फाइव माइनस का रूट फाइव कट गया, three plus three six upon five, ये आया बच्चों सिक्स अपॉन फाइव, ठीक है, this is six upon five. अब बात करते हैं sir product of the zeros पे, सम हो गया, अब प्रोडक्ट निकालते हैं। चलो प्रोडक्ट ऑफ दी जीरोस, ठीक है भाई, जीरोस क्या है भाई, प्रोडक्ट ऑफ दी जीरोस है अल्फा इंटू बीटा, ये है, तो अल्फा सर ये है three plus five, three plus root five, इनको कंजुगेट बोलते हैं, कंजुगेट रूट्स या कंजुगेट जीरोस, ये कंजुगेट जीरोस हैं, समझाऊँगा कभी, अभी फिलहाल सॉल्व करते हैं। Upon five into three minus root five upon five, ठीक है। ये देख बेटा मल्टीप्लाई होगा this bracket into this bracket, तो ये हो गया x plus y x minus y, that is x square minus y square, ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस ये हो गया वाई स्क्वायर, ठीक है, upon five into five twenty five, three का स्क्वायर नाइन और रूट फाइव का square five, nine minus five upon twenty five, तो ये हो गया बेटा फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो ये जो आया फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव, ये आया बच्चों अल्फा इंटू बीटा, ये आया फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव, यानी प्रोडक्ट ऑफ दी जीरोस। बच्चों वैल्यू रखो, आंसर लाओ, बस खत्म, इट्स ओवर। देखो k bracket x square minus sum x, sum क्या है sir, sum of the zeros आया था six upon five, six upon five into x plus product of the zeros, product है four upon twenty five, four upon twenty five bracket close, this is our answer. अब k को हम क्या लिखेंगे आपको पता ही है बेटा, k क्या है, k is a non zero constant real number, non zero real constant, ठीक है, रियल नंबर वाला कांस्टेंट, ठीक है। अच्छा, अब कई लोग कहते हैं सर ऐसे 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 के की वैल्यू तो बताओ क्या आएगी। चलो यार के की वैल्यू तो मैं सॉल्व करा दें, यहां निकल सकती है तो अपन निकाल रहे हैं। चलो के ब्रैकेट, गौर से सुनना, के की एक्चुअली वैल्यू आएगी क्या, ठीक है। के हटा दो अभी यार, एक्स स्क्वायर जो है उसके अपॉन में वन लिखो, माइनस, वैसे आंसर आ चुका है, यहाँ खत्म हो गया है तो एक्स्ट्रा बता रहा हूं मैं, six upon five x plus four upon twenty five. बेटा अब, अब तुम इन सबका एलसीएम ले लो, ट्वेंटी फाइव आया एलसीएम, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन इंटू ट्वेंटी फाइव, तो इसका भी ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई, ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर आ गया, माइनस फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है, फाइव फाइव ज़ा, तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी हो जाएगा। ये ट्वेंटी फाइव, ये ट्वेंटी फाइव मैच कर गया, इसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगे, फोर आ जाएगा। अब बच्चों इसको कैसे लिख सकते हैं अपन? सर इसको लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव जो अपॉन में उसको साइड में निकाल लेंगे, one upon twenty five bracket we can write twenty five x square minus thirty x, twenty five x square minus thirty x plus four, ऐसे लिख सकते हैं अपन, है ना। We can write it like this, है ना, ऐसे लिखा जा सकता है। यस सर, बिल्कुल लिखा जा सकता है। अब बच्चों तुम्हें ये, ये जो बाहर लिखा हुआ दिख रहा है ना, ये जो लिखा हुआ दिख रहा है ना, यही तो के है। देखो ये बाहर के बाहर ही तो वेट करता है, तो यही तो के है, है ना। ऐसे ये होता है के, के is a non zero, zero नहीं होगा but real constant, but real number होगा, और maybe it can be a constant, maybe नहीं मतलब कांस्टेंट तो ऑब्वियसली होगा ही होगा। ठीक है सर, आई थिंक खत्म हो गए क्वेश्चन। अब नाइन ही क्वेश्चन थे इसमें आई गेस, उम्मीद तो मुझे है। ठीक है, चलो आगे चलें, देखें नाइन्थ के बाद टेंथ है कि नहीं है। हम्म, चलो आगे चलते हैं, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट। इसको इरेज करते हैं और खत्म हो गया। This is over now, this session is also over. अब तुम्हारे लिए मैं पार्ट फोर बनाऊंगा और पार्ट फोर में भी बहुत सारे क्वेश्चंस लाऊंगा। तो आई होप आप सभी ने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा और आप सब ने ये नौ क्वेश्चंस बहुत अच्छे से प्रैक्टिस किए होंगे। और जो क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं ना, तो याद रखना बेटा, अगर रिपीट हो रहे हैं तो उनकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा हो जाती है। So don't forget to do all these questions, don't forget to practice all these questions. इन सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो और आप हमारी वेबसाइट पे भी पढ़ाई कर सकते हैं। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. आप हमारा ऐप भी इंस्टॉल कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर से। गूगल प्ले स्टोर पर जाइए and you can just search Magnet Brains, आपको ऐप मिल जाएगा। अगर आपको नीड है नोट्स की, तो हमारी वेबसाइट पर जाइए, कॉर्नर में आपको ग्रैब E-Notes नाम की एक चीज ब्लिंक करती हुई मिल जाएगी, उस पर क्लिक कीजिएगा और आपकी जैसी नीड हो उस, उस हिसाब से नोट्स ले लीजिएगा। चलिए दोस्त, जल्दी मिलेंगे next video. Till then happy learning, take care, bye.